हम एक नया चैप्टर पढ़ेंगे, chapter number two Indian economic development का। और ये जो चैप्टर का नाम है वो है Indian economy during 1950 to 1990, यानी कि 1947 में आज़ादी मिल गई, उसके बाद 1950 से लेकर 1990, ये जो 40 साल है, ये 40 साल का सफ़र कैसा रहा Indian Economy का, हम उसके बारे में बात करेंगे। आज हम पूरा का पूरा चैप्टर फिनिश करेंगे, तो आप अच्छे से समझते चले जाना। उम्मीद करता हूं कि चैप्टर वन आप लोगों ने याद कर लिया होगा, तो आपको पता होगा कि आपने याद किया है कि नहीं। मैं इतना जरूर कहूंगा कि आपने याद कर लिया होगा। और एमसीक्यू जितने भी मैंने दिए थे आपको, पंद्रह एमसीक्यू होंगे शायद, वो पंद्रह एमसीक्यू बना लिया होगा और चैप्टर वन खत्म कर दिया होगा। अगर आप इकट्ठा करते चले जा रहे हो चैप्टर को, तो वो ये टू भी इकट्ठा हो जाएगा, इसे भी नहीं करोगे तो। तो ध्यान रखना कि अगर वन नहीं किया तो अभी भी मौका है, ज़्यादा दूर नहीं गए आप, वन और टू दोनों को ख़त्म कर देना। मंडे की क्लास से पहले वन और टू दोनों आप लोगों का फिनिश हो जाना चाहिए, ध्यान रखना। ओके, चलो शुरू करते हैं। क्लास 1947 में इतनी मेहनत के बाद जब भारत को आज़ादी मिली, इंडिपेंडेंस मिला, तो हमारे देश में जो सरकार चल रही थी उनका काम क्या था कि कंट्री का पुनर्निर्माण करना, reconstruct the economy, Indian economy को दोबारा से बनाना, दोबारा से क्लास Indian Economy को वैसा बनाना जैसा वो पहले था, गुलामी जब मिली उससे पहले। देयरफॉर सबसे मेन टास्क जो इनका था कि वो हमारे इकोनॉमी को किस टाइप की इकोनॉमी है उसे डिसाइड करना, यानी कि इकोनॉमिक सिस्टम को डिसाइड करना, किस टाइप का इकोनॉमिक सिस्टम है हमारा। तो इकोनॉमिक सिस्टम होता क्या है, एक ऐसी अरेंजमेंट जिसमें हम लोग सेंट्रल प्रॉब्लम को सॉल्व करने की बात करेंगे। आप सबको पता होगा कि तीन सेंट्रल प्रॉब्लम है इकोनॉमी के अंदर। There are three central problems of an economy. पहला है what to produce, दूसरा है how to produce, तीसरा है for whom to produce. What to produce का मतलब क्या है कि हम कौन सा सामान बनाएंगे और उसे किस क्वांटिटी में बनाएंगे, जबकि हमारे पास जो रिसोर्सेस है वो लिमिटेड है। तो लिमिटेड रिसोर्स के थ्रू हम कौन सा सामान बनाएंगे और उसे किस क्वांटिटी में बनाएंगे, इसको हम लोग बोलते हैं क्लास what to produce. और how to produce का मतलब क्या है कि हमें प्रोडक्शन किस तरीके से करना है, लेबर इंटेंसिव टेक्निक का यूज करेंगे या कैपिटल इंटेंसिव टेक्निक का यूज करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे किस तरीके से, how to produce. What to produce मतलब कौन सा सामान बनाना है, उसे किस क्वांटिटी में बनाना है। How to produce मतलब हम लोग किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे, लेबर इंटेंसिव का यूज करेंगे या कैपिटल इंटेंसिव का। और फॉर होम टू प्रोड्यूस मतलब हमारे कस्टमर कौन होंगे, किसके लिए सामान बनेगा? It is the problem related to distribution of goods and services. Producer should offer high quality product at high price to rich sector. अमीर लोगों को क्लास ये हाई क्वालिटी प्रोडक्ट ऑफर करेंगे और लो क्वालिटी प्रोडक्ट ऑफर करेंगे क्लास किसको? पुअर सेक्टर यानी गरीब लोगों को। भैया आप सामान बना रहे हो तो गरीब लोगों के लिए सामान अलग बनेगा और अमीर लोगों के लिए सामान अलग बनेगा, तो आपकी ग्राहक कौन होंगे? That is for whom to produce. तो इन तीनों प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे किया जाए इसको डिसाइड करना ही कहते हैं क्लास इकोनॉमिक सिस्टम, कि आपका इकोनॉमिक सिस्टम कैसे होगा। ये तीनों प्रॉब्लम हर इकोनॉमी में पाई जाती है। तो there are three types of economy. सबसे पहला जो होता है वो होता है कैपिटल इकोनॉमी, मार्केट इकोनॉमी या कैपिटलिज्म कहते हैं इसको। क्या कहते हैं क्लास? कैपिटलिज्म। ये एक ऐसी इकोनॉमी है जहां what to produce, how to produce and for whom to produce, ये डिसीजन कौन लेता है क्लास? प्राइवेट प्रोड्यूसर्स लेते हैं। और क्लास किसको देखकर? According to the market forces of demand and supply with the objective of profit maximisation. यानी कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन के ऑब्जेक्टिव को देखते हुए ये लोग वही सामान बनाएंगे जो क्लास मार्केट की डिमांड होगी। यानी कैपिटल इकोनॉमी एक ऐसी इकोनॉमी है जहां पे देश की जो सेंट्रल प्रॉब्लम है वो सॉल्व की जाती है। सेंट्रल प्रॉब्लम किसके द्वारा? प्राइवेट प्रोड्यूसर्स द्वारा, डिमांड सप्लाई को देखते हुए। और इनका मेन मोटो जो रहता है वो होता है मुनाफा कमाना, यानी कि प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन। दूसरा है क्लास सोशलिस्टिक इकोनॉमी, सोशलिज्म भी कहते हैं इसको, सोशलिज्म। क्लास ये एक ऐसी इकोनॉमी है जहां पे what to produce, how to produce and for whom to produce, in decision को कौन लेता है क्लास? सरकार लेती है। और सरकार का ऑब्जेक्टिव जो होता है वो होता है सोशल वेलफेयर। सरकार हमेशा लोगों की भलाई की बात करेगी, समाज की भलाई की बात करेगी, सोशल वेलफेयर। तीसरा मिक्स इकोनॉमी, यहाँ पे प्राइवेट प्रोड्यूसर और क्लास सरकार दोनों मिलकर डिसीजन लेती है कि क्या सामान बनाना है, किस क्वांटिटी बनाना है, और इनका मोटो जो है प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन होता है, साथ में क्या होता है सोशल वेलफेयर, मुनाफा भी कमाना चाहते हैं और समाज की भलाई भी करना चाहते हैं। और इंडिया जो है वो कैसी इकोनॉमी है क्लास? मिक्स्ड इकोनॉमी है। India is a mixed economy, जहां पे क्लास जबकि हांगकांग, सिंगापुर, नीदरलैंड, स्वीडन और US are adopting capitalistic economy. तो ये तीन टाइप की इकोनॉमी है, ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं, आपने पहले भी पढ़ी होंगी, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब इस चैप्टर की मेन चीज पे क्लास आ गई इकोनॉमिक प्लानिंग। अब यहाँ पे अपनी कॉपी निकाल लो और कुछ डेटा मैं आपको लिखवाने वाला हूं जिनको आप लोगों ने लिख लेना है, जो वेरी इंपॉर्टेंट है इस चैप्टर के लिए। Economic planning means utilization of country resources in different development activity in all over the country. Country की रिसोर्सेस का इस्तेमाल करके पूरे देश में डेवलपमेंट लेकर आना ही क्या कहलाता है क्लास? इकोनॉमिक प्लानिंग। कि कंट्री का रिसोर्स यूज करो और देश को डेवलप करो।
To make economic planning effective the government of India set up planning commission. Class सरकार ने प्लानिंग कमीशन बनाया 1950 में। It has a fix planning period of five year, जिसको हम लोग बोलते हैं फाइव ईयर प्लान। 1950 में किसका सेटअप हुआ क्लास? प्लानिंग कमीशन का। ये डेटा लिख लो, जिसको मैं हाईलाइट करूंगा ना, इसको लिखते चले जाना कॉपी में, क्योंकि ये एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। और आज मैं आपको एमसीक्यू भेजूंगा, ये चैप्टर खत्म करने के बाद जब आप एमसीक्यू बनाओगे तो वहां पे आपको काफी हेल्प मिलेगी। तो सबसे पहला क्वेश्चन, जो प्लानिंग कमीशन है कब सेटअप हुआ? 1950 में। और क्या सेटअप हुआ? हमें पाँच पाँच साल की प्लानिंग हो जाएगी, जिसको बोलते हैं फाइव ईयर प्लान। सरकार पाँच पाँच साल की प्लानिंग करती है कि कमिंग फाइव ईयर में देश का विकास कैसे करना है, देश को डेवलप कैसे करना है, वो है क्लास आपका planning commission. Prime minister is the chairman of planning commission. Planning commission के जो चेयरमैन है वो कौन है क्लास? Prime minister. जो प्राइम मिनिस्टर है वो क्लास है चेयरमैन किसके? प्लानिंग कमीशन के। तो आपको पूछा है प्लानिंग कमीशन का चेयरमैन कौन है class? Prime minister Narendra Modi. और प्लानिंग कमीशन का जो मेन ऑब्जेक्टिव है वो क्या है क्लास? कि लोगों की लिविंग स्टैंडर्ड को बढ़ाना, प्रोडक्शन को बढ़ाना और अपॉर्चुनिटी देना class, equal opportunity of employment to all in different sector of the economy, यानी क्लास सबको रोजगार का अवसर देना, रोजगार का मौका देना। अब ये चीज पूछा जा सकता है एग्जामिनेशन में कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लान कब लॉन्च हुआ? 1951। जो चला class first five year plan 1 अप्रैल 1951 से लेकर 5 साल तक चला, 31 मार्च 1956 यानी 1956। और जो आखिरी प्लान था, क्योंकि क्लास आज फाइव ईयर प्लान नहीं रहा, फाइव ईयर प्लान खत्म हो गया, तो आखिरी फाइव ईयर प्लान था वो था class 12th five year plan, जो 2012 से लेकर 2017 तक चला और जो कि इंडिया का आखिरी फाइव ईयर प्लान बना। तो ट्वेल्थ जो है वो लास्ट है, चला 2012 से 17 तक। Plan which is to be achieve within 20 years, अगर जिस प्लान को 20 साल में अचीव करेंगे उसको बोलते हैं पर्सपेक्टिव प्लान। तो अगर लॉन्ग टर्म प्लान है तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? Perspective plan. अब प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किसने कर दिया क्लास? नीति आयोग ने। ध्यान रखना, नीति आयोग का क्लास जो चेयरमैन है, हेड है, वो भी क्लास कौन है? Prime minister Narendra Modi. और नीति आयोग के जो सीईओ हैं वो है अमिताभ कांत। लिख लो, वैसे बहुत डिटेल है पर मैं लिखवा देता हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं। अमिताभ कांत। नीति आयोग का जो हेड ऑफिस है वो कहाँ पे है क्लास? नई दिल्ली में। तो नीति आयोग ने प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस कर दिया। आज प्लानिंग कमीशन नहीं है, कौन है? NITI Aayog, national institution of transforming India. NITI Aayog कब बना क्लास? 1 जनवरी 2015 को। यानी कि प्लानिंग कमीशन को रिप्लेस किसने किया? नीति आयोग ने। National institution of transforming India head office जो है वो दिल्ली में है और जो चेयरमैन है वो प्राइम मिनिस्टर ही है सेम, और जो सीईओ है वो अमिताभ कांत है। और नीति आयोग कब आया क्लास? 1 जनवरी 2015। सबसे इंपॉर्टेंट बात लिख लो class, it is also called think tank of India.
ध्यान रखना, नीति आयोग को इंडिया का थिंक टैंक भी कहा जाता है। ध्यान रखना, नीति आयोग को क्लास इंडिया का थिंक टैंक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है class? Think tank. Okay, NITI Aayog जो है उसको क्या कहा जाता है class? Think tank of India. NITI Aayog is also called think tank of India. NITI Aayog को हम लोग क्या कहते हैं? Think tank of India. क्योंकि नीति आयोग में होता क्या है, सारे के सारे जो स्टेट्स हैं उनके चीफ मिनिस्टर्स आते हैं और आने के बाद इन सब के बीच मीटिंग होती है, देश में क्या-क्या प्रॉब्लम सॉल्व करनी है, प्रदूषण की प्रॉब्लम है, अनाज, अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम है, इनको हमें सॉल्व करना है। तो ये नीति आयोग का बेसिकली काम होता है कि जो जो प्रॉब्लम्स हम लोगों के सामने आ रही है उन प्रॉब्लम को हमें फेस करना है, उसको कैसे सॉल्व करना है, वो नीति आयोग का मेन काम है। तो ये सारा डेटा जो लिखवाया मैंने क्लास, वो सब याद रखना। अब आते हैं लॉन्ग टर्म प्लान के बारे में, ठीक है। आप शॉर्ट में एक नाम याद कर लो क्लास यहाँ पे, G F M S E, G F M S E. ये बहुत इंपॉर्टेंट चल रहा है क्लास टॉपिक, और वो है कि लॉन्ग टर्म गोल जो है पंचवर्षीय योजना फाइव ईयर प्लान का, वो क्या है। क्लास देखो, सबसे पहला जो गोल है सरकार का, जो ये फाइव ईयर प्लान बनाती है, उसका पहला गोल है क्लास ग्रोथ। सबसे पहला जो काम है वो है ग्रोथ। ग्रोथ का मतलब क्या है, देश की जो प्रोडक्शन कैपेसिटी है उसको बढ़ाना है, ताकि ज्यादा से ज्यादा सामान बनाया जा सके। बच्चों जितना ज्यादा प्रोडक्शन होगा उतना ही ज्यादा फायदा होगा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को और पूरे देश को। अगर देश की जीडीपी बढ़ेगी तो जाहिर सी बात है देश की इनकम जो है वो भी बढ़ेगी। तो जो फाइव ईयर प्लान का सरकार का ऑब्जेक्टिव है, मोटो है, गोल है, वो ये है कि देश में ग्रोथ लेके आना, प्रोडक्शन को बढ़ाना। The main aim of the government is to increase the GDP. GDP को बढ़ाना है क्लास। अगर जीडीपी बढ़ेगा, जीडीपी मतलब, मतलब कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि पूरे देश में जो सामान बन रहा है वो कितने का बन रहा है, तो देश की जीडीपी बढ़ेगी तो availability of goods and services per person वो भी बढ़ेगा, यानी हर एक इंसान को जो हिस्सा मिलेगा गुड्स एंड सर्विसेज का वो भी बढ़ेगा। जीडीपी जो है अगर वो बढ़ता है तो देश का वेलफेयर होगा, लोगों की इनकम बढ़ेगी। तो देश की जीडीपी को बढ़ाना सरकार का क्लास सबसे पहला मोटो है, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रोथ। तो सरकार चाहती है कि देश में ग्रोथ आए, प्रोडक्शन बढ़े, नई नई टेक्नोलॉजी आए, इंप्रूवमेंट हो इंफ्रास्ट्रक्चर में, ट्रांसपोर्ट हमारा अच्छा हो, बैंकिंग सेक्टर अच्छा हो, इंश्योरेंस अच्छा हो, कम्युनिकेशन अच्छा हो। Government also promote saving and investment. तो सरकार जो है सेविंग्स और इन्वेस्टमेंट को भी क्या करती है क्लास, प्रमोट करती है। तो ग्रोथ जो है वो लॉन्ग टर्म फाइव प्लान का पहला गोल है ग्रोथ।
Second is full employment. Full employment का मतलब मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, देश के अंदर बेरोजगारी बहुत है, तो इस बेरोजगारी को खत्म करने के लिए सरकार का जो गोल बनाती है फाइव ईयर प्लान का, वो गोल है फुल एम्प्लॉयमेंट, यानी कि देश के जितने लोग काम करना चाहते हैं और काम करने के लायक भी हैं उनके पास काम हो, यानी कि बेरोजगारी ना हो, इसको बोलते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट। तो सरकार का पहला क्या है क्लास? ग्रोथ, और दूसरा क्या है क्लास? फुल एम्प्लॉयमेंट, बेरोजगारी ना हो। अगर बेरोजगारी बढ़ेगी तो गरीब और गरीब होता चला जाएगा, अमीर और अमीर होता चला जाएगा। तो ये बेरोजगारी को खत्म करना है सरकार का main motto. Third is modernisation. नई नई टेक्नोलॉजी लेके आना हर एक सेक्टर में, दैट इज कॉल्ड मॉडर्नाइजेशन। तो सरकार का कहीं ना कहीं मोटो रहता है कि हमारा जो देश है वो मॉडर्न बने हर एक सेक्टर में, चाहे वो एग्रीकल्चर हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, चाहे वो सर्विस सेक्टर हो, हर सेक्टर में नई नई तकनीक, मॉडल टेक्नोलॉजी, जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है उसका यूज किया जाए। Modernisation is necessary for improving living standard of people. देखो, अगर आपका लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ेगा वो मॉडर्नाइजेशन से ही बढ़ेगा। नई नई टेक्नोलॉजी ग्रोथ प्रोसेस में मदद करती है, नई नई टेक्नोलॉजी। देखो आज ये टेक्नोलॉजी है ऑनलाइन पढ़ने का, तभी तो मैं यहाँ पे ऑनलाइन आपको पढ़ा पा रहा हूँ। आप बिना घर से निकले ही घर पे ही पढ़ाई कर पा रहे हो। तो ये कहीं ना कहीं एजुकेशन लाइन में क्या है क्लास? मॉडर्नाइजेशन है। आज इंसान चाँद पे जाने की बात करता है, बिना चीरफाड़ करे ऑपरेशन हो जाता है, और क्लास नकली बारिश भी होती है, क्लाउड सीडिंग, ठीक है, मैं बता दूं आपको, बारिश भी नकली होती है। जो गवर्नमेंट है वो क्लास नकली बारिश भी कराती है। कई बार ऐसा होता है कि बारिश होती है लेकिन वो असली नहीं होती, नकली होती है, जिसको क्लाउड सीडिंग बोलते हैं। आप यूट्यूब करोगे या गूगल करोगे तो आपको समझ आ जाएगा। टेक्नोलॉजी आजकल ऐसी है कि बिना ड्राइवर के गाड़ी चलती है। अलग-अलग फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर ड्राइवर लेस कार होती है, जहाँ पे ड्राइवर नहीं होगा। आप ओला उबर जैसे यहाँ बुक करते हो, ऐसे वहाँ पे उनके एप्लीकेशंस होंगे, आप वहाँ बुक करोगे, गाड़ी आएगी, ड्राइवर नहीं होगा और आप गाड़ी में बैठोगे, वो आपको छोड़ देगा वहाँ पर। तो ऐसी ऐसी टेक्नोलॉजी एग्रीकल्चर के अंदर नई नई टेक्नोलॉजी है। आप फसल काटने की जरूरत नहीं है, फसल अपना आप जो है मशीन काटेगा, मशीन लगा, रोबोट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आप मोबाइल फ़ोन से बात करते हो, आप जो बोलते हो मोबाइल फ़ोन वो सुनता है, वो करता है। उसी तरीके से क्लास फिजिकल रोबोट भी होते हैं जो क्लास आपका काम आसान करते हैं। बड़ी-बड़ी कंपनियों में रोबोट लगे होते हैं जो क्लास काम करते हैं। आजकल मशीनों से काम कराना ज़्यादा पसंद करते हैं लोग एज कंपेयर टू ह्यूमन से। तो ये है क्लास मॉडर्नाइजेशन। तो देश भी चाहता है मॉडर्नाइजेशन की तरफ चलना। ये 500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड की ट्रेन, बुलेट ट्रेन, ये मॉडर्नाइजेशन का एग्जाम्पल है। समझ रहे हो बात को? तो ये चीज़ें क्लास मॉडर्नाइजेशन है। तो मॉडर्नाइजेशन में क्या होता है कि modern age is the age of science and innovations.
Green revolution in Indian agriculture was known as the best example how technology can transform a country. Modernization is required at every sector. Her sector में चाहिए। Technology is in agriculture leads to increase in agriculture produce, leads to attain self sufficiency. ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, आपको अनाज की दिक्कत नहीं रहेगी, आप अनाज बेच पाओगे। Not only agriculture, transportation, production, communication, health, insurance, information technology, in education and production process also, हर जगह आपको मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज करना है। मॉडर्नाइजेशन सिर्फ आपको इंप्रूव करने में, आपकी प्रोडक्शन कैपेसिटी को बढ़ाने में मदद नहीं करता, एक सोशल आउटलुक देता है क्लास, एक देखने का नजरिया बदल देता है ताकि लोग आपको उस तरीके से देखें। Such as gender empowerment, gender empowerment जो मेल और फीमेल का भेदभाव है या इक्वल राइट्स टू वुमेन, वो सारे के सारे भेदभाव को खत्म करना भी कहीं ना कहीं मॉडर्नाइजेशन के अंदर आएगा कि मेल फीमेल के जो बीच का भेदभाव है हम उसे फिनिश कर सकें। क्लियर है यहाँ तक? मॉडर्नाइजेशन के अपने मेरिट भी हैं और डीमेरिट भी। हर चीज़ एक लिमिट तक मेरिट है। अगर हम बहुत ज़्यादा मॉडर्न हो जाएंगे तो वो भी कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं है। एग्जाम्पल, आज हर कोई रोबोट से काम कराना चाहता है, मशीन से कोई सब काम कराना चाहते हैं, इंसानों से काम कराना कोई नहीं चाहता। हर हर कोई सोचता है कि मेरा काम मशीन कर दे, इंसान ना करे। एटीएम मशीन इसका सबसे सबसे अच्छा एग्जाम्पल है, वेंडिंग मशीन। आप देखते हो ना क्लास, मेट्रो एयरपोर्ट्स या अलग-अलग शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में क्या होता है, मशीनें रखी रहती हैं। आप मशीन से ही पैसे निकाल लेते हो और मशीन में ही पैसा जमा कर देते हो। सामान बेचने के लिए भी मशीन रहता है, समझ रहे हो बात को? सामान बेचने के लिए भी आप बड़ी-बड़ी क्लास जहाँ पे इम्प्रूवमेंट अच्छी है, टेक्नोलॉजी अच्छी है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे उन कंट्रीज़ में शॉपिंग मॉल, डिपार्टमेंट स्टोर, जैसे रिलायंस फ्रेश है, इजी डे है, उसी तरीके से वहाँ पे शॉपिंग कॉम्प्लेक्स में लोग जाते हैं, डिपार्टमेंट स्टोर में जाते हैं और सामान खरीदते हैं और पैसे दे के आ जाते हैं। वहाँ पे कोई इंसान नहीं होता। यानी कि टेक्नोलॉजी। मैं आपको वेंडिंग मशीन का एग्जांपल दे रहा था। वेंडिंग मशीन आप सबने देखा होगा, मैं आपको दिखा देता हूँ वेंडिंग मशीन एक बार, तो आप ज़्यादा अच्छे से लॉन्ग टर्म तक याद कर पाओगे। जो वेंडिंग मशीन है ये इसके बेस्ट एग्जांपल है कि दुकानें खत्म हो गई हैं। दिख रहा है क्लास राइट साइड आपको वेंडिंग मशीन में, यहाँ पे देखो, ये देखते हो कॉफी शॉप की मशीन, ये मशीन देखो वेंडिंग मशीन दिख रहा है आपको। तो इस वेंडिंग मशीन में क्या है देखो, ये जो दिख रहा है चीजें रखी हुई हैं, आप पैसे यहाँ पे देखो, पैसे डालोगे, नंबर लिखोगे, पुश नीचे है, नीचे सामान आपका जो है वो आपको मिल जाएगा। तो यानी कि मशीन जो है वो कहीं ना कहीं इंसानों को रिप्लेस कर रहा है। इतने मॉडर्न बन जाएंगे तो भैया इंसान लोग सब बेरोजगार हो जाएंगे। लेकिन हाँ, मॉडर्नाइजेशन भी ज़रूरी है। कौन नहीं चाहता कि अच्छी स्पीड की ट्रेन हो, आप गांव पहुंचो अपने जल्दी पहुंच जाओ, सड़क अच्छी हो, कॉल लग जाए तुरंत आपका, इंटरनेट का स्पीड अच्छा हो, बैंक में घोटाला ना हो, बैंकिंग काम घर बैठे-बैठे हो जाए, ये चीज़ कौन नहीं चाहता। लेकिन हाँ, एक लिमिट तक, उसके बाद जो है वो बेरोजगारी का कारण बनेगा। चौथा है सेल्फ रिलायंस। तो अभी हमने कौन कौन से पढ़े क्लास? सबसे पहला सबसे पहले class growth, full employment, modernisation, self reliance और इक्विटी। आत्मनिर्भर, मोदी जी बात करते हैं क्लास आत्मनिर्भरता की, कि हम लोग किसी पे डिपेंड नहीं रहेंगे, हम लोग अपना अनाज खुद उगाएंगे। तो ये चीज है क्लास। अंग्रेजों के आने से पहले हमारा कंट्री आत्मनिर्भर था, लेकिन बाद में धीरे धीरे क्लास हम लोग बहुत सारी चीजें बाहर से इंपोर्ट करते हैं। तो कहीं ना कहीं जो फाइबर प्लान बनता है, पंचवर्षीय योजना बनाई जाती है, सरकार का गोल रहता है कि हम लोग डोमेस्टिकली रिसोर्सेज से प्रोडक्शन करें, हम अपने यहाँ प्रोडक्शन करें, चीजों को बाहर से इंपोर्ट ना करें। Okay, last point equity. Class equity का मतलब class equal importance to all. हमारे देश के सभी नागरिक को क्लास हर चीज में बराबर की हिस्सेदारी मिलनी चाहिए, सरकार का ये गोल है। इकोनॉमिक ग्रोथ जो है would be meaningless exercise if the benefit it accrue to only a handful people of society. तो क्लास इक्विटी का मतलब यह है कि जहां पर मीनिंगलेस एक्सरसाइज हो जाएगा इक्विटी, अगर सिर्फ कुछ ही लोगों को फायदा होगा। अगर मान लो सरकार की किसी पॉलिसी से सिर्फ कुछ लोगों को फायदा हो रहा है तो क्लास वो इक्विटी कहाँ रह गया फिर? तो इक्विटी का मतलब क्या है क्लास? जो benefit of the economic prosperity to all section of the society, living standard of all people should increase. यानी हर किसी इंसान का भला होना चाहिए। सिर्फ रिलायंस, टाटा, अदानी, इन्फोसिस, विप्रो, इन कंपनी का भला नहीं होना चाहिए। एक एक इंसान का तरक्की करना जरूरी है देश की ग्रोथ में। Equity aims to provide basic needs, food, cloth, shelter, education, health. ध्यान रखना, रोटी कपड़ा मकान नेसेसरी नहीं है। रोटी कपड़ा मकान साथ में एजुकेशन और हेल्थ, ये सारी चीज नेसेसरी है। अगर मैं बीमार हूं तो मेरे देश की सरकार की जिम्मेदारी बनती है कि सरकार मुझे जो मेरी हेल्थ फैसिलिटी है, मेडिकल फैसिलिटी है, वो मुहैया कराए। अगर मैं अनएजुकेटेड हूं तो मेरे देश की सरकार की ये जिम्मेदारी बनती है कि मुझे एजुकेशन प्रोवाइड कराए। इसीलिए सरकारी हॉस्पिटल और सरकारी स्कूल्स बने होते हैं जहां बच्चा फ्री में जाके इलाज और फ्री में पढ़ाई कर सकता है। To every section of society through this the aim of government is to reduce the inequalities of distribution of wealth. यानी कि हर किसी के बीच में जो फासला है इनकम और वेल्थ का, उसको खत्म किया जा सके। और हाँ, यहाँ में जो इक्विटी है उसका मतलब है equitable distribution, not equal distribution. Equal distribution का मतलब क्या है? हर एक इंसान को सेम सैलरी मिलेगी, ऐसा नहीं है। सैलरी सबको अलग-अलग मिलेगा, लेकिन जो देश के मतलब कि जो फैसिलिटी है देश के अंदर वो सबको बराबर मिलेगी। तो ऐसा नहीं कह रहा मैं डॉक्टर हो चाहे क्लर्क हो सबको बराबर सैलरी मिलेगी, ये चीज़ नहीं कह रहा मैं। यहाँ पे हम बात कर रहे हैं equitable distribution, it means differences in income are allowed but within certain limit. यानी कि अमीर और गरीब के बीच का फासला जो है, एक इंजीनियर है एक मैकेनिक है, दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा फासला इनकम का नहीं होना चाहिए, हम इसकी बात कर रहे हैं। तो G growth, F full employment, M modernisation, self sufficiency और इक्विटी। और ये क्या है क्लास हमने पढ़े पांच के पांच लॉन्ग टर्म गोल जो है फाइव ईयर प्लान का। ये जो पंचवर्षीय योजना प्लानिंग की जा रही है, इसका गोल क्या है, उद्देश्य क्या है, मोटो क्या है। I hope कि आप सबको अच्छे समझ आ गया होगा।
अब आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक पे अपने, फीचर ऑफ एग्रीकल्चर। बच्चों ये बहुत जरूरी है कि फीचर याद होगा तभी आप इसके सुधार भी याद कर पाओगे। अब एग्रीकल्चर जो है 1950 से लेकर 1990 तक कैसा था, फीचर कैसा था, हेडिंग क्लास अपनी कॉपी में लिख लेना ताकि आपको हेडिंग जो है वो याद हो जाए। Feature of agriculture during 1950 to 1990, 1950 से लेकर, अ, सौम्या सेल्फ रिलायंस का मतलब आत्मनिर्भर, हम अनाज अपने देश में उगाएँगे, हम चीजें अपने देश में बनाएँगे, ठीक है। हम जो भी चीजें, मास्क हो गया, पीपी किट हो गया, सैनिटाइजर हो गया, जो चीजें हमें जरूरी है ना, हम बाहर से नहीं मंगाएँगे, हम देश के अंदर ही बनाएँगे उसको। That is called self reliance, okay, आत्मनिर्भर कह लो आप, ठीक है। इसमें ब्लीक ग्रोथ मतलब बहुत स्लो ग्रोथ, ब्लीक ग्रोथ का मतलब होता है कि वेरी स्लो, बहुत ही धीरे-धीरे ग्रोथ हो रहा है। नेक्स्ट देखते हैं क्लास, नेक्स्ट टॉपिक चेक करो सब लोग। एग्रीकल्चर का फीचर क्या है, यानी कि 1950, अ, से 1990 तक एग्रीकल्चर का जो ग्रोथ है वो किस तरीके से हुआ है, क्या-क्या समस्या थी, क्या-क्या फीचर था, वो हमको देखना है। तो सबसे पहला ये है low level of productivity. Clear है क्लास यहाँ तक? Low level of productivity, productivity per hectare of land was very low, जमीन ज्यादा output come, that is low level of productivity. हमारे पास ज्यादा जमीन होते हुए भी हमारा जो आउटपुट आ रहा था वो बहुत कम था। ये समस्या है क्लास, ये सब फीचर था एग्रीकल्चर का 1950 से 1990। क्योंकि क्लास सरकार ने भी बहुत ज़्यादा नहीं किया एग्रीकल्चर को इम्प्रूव करने के लिए, इतना बड़ा देश है तो सरकार कहीं ना कहीं कमी रह गई एग्रीकल्चर को इम्प्रूवमेंट करने के लिए। सरकार की पॉलिसीज तो बनी लेकिन वो ज़मीनी तौर पे लागू नहीं हुई। सरकार पॉलिसी बना देती है लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करने वाले लोग उसको सही से इम्प्लीमेंट नहीं करते, वहाँ करप्शन होता है। डिपेंडिंग ऑन रेनफॉल, पहला तो प्रोडक्टिविटी कम था, दूसरा जो लोग थे वो डिपेंड किस पे थे क्लास, बारिश पे। बारिश होगी तो फसल अच्छी होगी, बारिश अगर नहीं होगी तो फसल अच्छी नहीं होगी, ठीक है। तीसरा है डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट। बच्चों डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट मतलब क्या होता है, जिस काम को करने के लिए चार लोग चाहिए उस काम को आठ लोग कर रहे हैं, पूरा परिवार उस काम में लगा हुआ है। तो देखने से तो लग रहा है कि आठ के आठ लोग काम कर रहे हैं, लेकिन रियल में आठ लोग नहीं काम कर रहे, चार ही लोग काम कर रहे हैं, बाकी चार लाख चार लोग तो डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट है, हिडन अनएम्प्लॉयमेंट है। ऐसा लग रहा है कि वो काम कर रहे हैं लेकिन वो काम नहीं कर रहे। सेल्फ रिलायंस जो था क्लास, उसके बाद है नेक्स्ट है सेल्फ रिलायंस नहीं, सबसिस्टेंस फार्मिंग। उस टाइम पे लोग अनाज उगाते थे ना अपने लिए, बेचने के लिए वो नहीं उगाते थे। Subsistence farming, it occur when the farmer grow food crop to feed themselves and their family, there were no intention to sell those in market. उस टाइम पे जो किसान थे वो अनाज उगाते थे अपने लिए, अपने परिवार के लिए, खाने पीने के लिए, उनके मन में उसको बेचने जैसा कुछ भी नहीं था। That is called subsistence farming. ये एग्रीकल्चर का फीचर है कि लोग अपने लिए उगाते थे, मार्केट के लिए नहीं उगाते थे। वो उस टाइम पे नहीं था किसी के दिमाग में कि इसे हमें बेचना है। अगला conflicts between owner and tiller. Owner मतलब क्लास जमींदार, लैंडलॉर्ड, टिलर मतलब टेनेंट, किराएदार। तो ओनर और जमीन का मालिक और जो जमीन पे काम करते हैं किसान, उनके बीच में ना लड़ाई झगड़े होते थे, क्योंकि क्लास ये ब्रिटिशर्स के राज से ही चला आ रहा था कि जमींदार जो है वो लूट रहे थे फार्मर्स को, और आज़ादी मिलने के बाद भी ऐसा देखने को मिला कई जगह, जिसकी वजह से जो ओनर और टेलर के बीच का जो रिलेशन है वो ख़राब हो गया था और दोनों के बीच जो लड़ाई है वो हो गई। अगला फ्रेगमेंटेड लैंड होल्डिंग। लोगों के पास ज़मीन तो है लेकिन अलग-अलग जगह, स्कैटर्ड प्लेस पे ज़मीन है, अलग-अलग जगह लोगों के पास ज़मीन है, पीस ऑफ लैंड है अलग-अलग जगह पे, जिसकी वजह से आउटपुट अच्छा होने में प्रॉब्लम आता है। एक साथ ज़मीन होती तो एक साथ फसल खेती बाड़ी हो जाती। तो ये क्लास फीचर है। एक बार इसके क्लास हेडिंग हेडिंग देख लो सब लोग अच्छे से, इसकी हेडिंग छः छः पॉइंट सब लोग देखो, फिर हम आगे चलेंगे। इसमें चेक करो, हो गया सारे पॉइंट्स। 1950 से 1990 तक ये था क्लास एग्रीकल्चर का फीचर। अब एग्रीकल्चर को सुधारने के लिए सरकार ने क्लास क्या किया, एग्रीकल्चर ग्रोथ करने के लिए सरकार एक रिफॉर्म लेके आई जिसका नाम है लैंड रिफॉर्म्स। वेरी इंपॉर्टेंट है क्लास, अच्छे से पूरा समझना, टॉपिक से क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। लैंड रिफॉर्म्स, ठीक है। अब है डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब ये है, डिसगा हाँ ये 1950 से 1990 की बात है। यस, यस्मिका एम्प्यूटेड इकोनॉमी समझा दूंगा आपको, ठीक है, थोड़ा सा इस टॉपिक खत्म करके समझाता हूँ। डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट ये है, जिस काम को गांव में दो लोग कर सकते हैं ना, उस काम को पूरा परिवार करने लग जाता है, तो उस सिचुएशन में वो बेरोजगार हो जाते हैं, तो उनको बोलते हैं डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट। अगर किसी एक काम को दो लोग कर सकते हैं और उसे चार लोग कर रहे हैं, तो क्या हम ये कहेंगे चारों के पास काम है? नहीं, दो के पास काम है, दो बेरोजगार है, दिख रहा है काम करते हुए, लेकिन एक्चुअल में काम नहीं है उनके पास।
अब लैंड रिफॉर्म कहते किसको हैं, समझते हैं जरा क्लास, ये लैंड रिफॉर्म किसको कहते हैं, ठीक है। Land reform involve the changing of law, regulation, rules regarding the land ownership. जमीन के ओनरशिप के लिए land reform involve the changing of law, regulations और कस्टम रिगार्डिंग लैंड ओनरशिप। तो जमीन की ओनरशिप के लिए जो भी रूल रेगुलेशन बनाए जाते हैं, कुल मिला के जो जमीन है ना वो बेसिक नेसेसिटी है। विदाउट लैंड किसी भी अदर इकोनॉमिक एक्टिविटी को परफॉर्म नहीं किया जा सकता। बिना जमीन के तो मैं भी आपको पढ़ा नहीं पाऊँगा ना आप खुद ही पढ़ पाओगे भाई, कहीं ना कहीं तो बैठे हो ना आप। In India majority of population depending on agriculture, और जो लोग एग्रीकल्चर कर रहे हैं उनके लिए तो लैंड बहुत जरूरी है। तो इसीलिए सरकार क्या लेके आई, लैंड रिफॉर्म्स। अब लैंड रिफॉर्म में सरकार ने किया क्या, किस किस तरीके से क्या क्या स्टेप लिए गए। सबसे पहला स्टेप सरकार ने क्या लिया, एबोल्यूशन ऑफ इंटरमीडियरीज। बीच के लोग, ब्रोकर, जो बीच के लोग थे ना, उनको हटा दिया। कहने का मतलब यह है कि जमींदार और टिलर दो अलग-अलग लोग हैं। जमींदार के पास जमीन है, टिलर उस जमीन पे खेतीबाड़ी करता है। सरकार ने किया क्या क्लास कि जमींदारों को और इनके बीच में वो चीज हटाई दी रेंट वाली, सीधे सीधे बोला कि भाई जो, अ, ओनर है, जो टिलर है वही जमीन का ओनर बना, बन, बना दिया उनको। कहने का मतलब ये है कि this has been done with the view to stopping the exploitation of the cultivator by zamindar. जमींदार बहुत ज्यादा शोषण करते थे फार्मर्स का, टिलर्स का, कल्टीवेटर का, पीजेंट का। तो सरकार ने क्या किया, बोला कि भैया आप ही जमीन के मालिक हो, इन्हीं को जमीन दे दी, टिलर को ही जमीन दे दी सरकार ने। क्लियर है क्लास यहाँ तक? टिलर को सरकार ने जमीन दे दी और टिलर को जमीन देने के बाद बोला कि आप अपने जमीन पे काम करो, आप किसी और के यहाँ पे काम करने की जरूरत नहीं है। यानी कि इंटरमीडिएट्स को हटा, हटा दिया, जो कल्टीवेटर है उसी को क्या बना दिया, जमीन का ओनर बना दिया। सरकार ने जमीन दिया उस टाइम पे लोगों को। क्लियर है? Next, regulation of rent. Class देखो, अगर आप मेरी जमीन पे काम कर रहे हो तो मैं ज्यादा से ज्यादा कितना ले सकता हूं आपसे, ज्यादा से ज्यादा one third value of crop. अगर मान लो तीस लाख का क्रॉप है तो ज्यादा से ज्यादा मैं अपनी जमीन के लिए कितना रख सकता हूं, दस लाख। बाकी जो बीस लाख रुपए है वो आपका है। पहले होता क्या था, एक तिहाई देते थे किसानों को जो पूरी मेहनत करके अनाज उगा रहा है, और दो तिहाई खुद के पास रख लेते थे कि वो जमींदार थे। लेकिन जब ये रूल चेंज हुआ तो रेंट रेगुलेट हो गया कि मैक्सिमम रेंट जो है वो वन थर्ड हो सकता है वैल्यू ऑफ क्रॉप। तो जितने भी इलीगल एक्सटॉर्शन होते थे, जो टॉर्चर किया जाता था, जो एक्सप्लॉयटेशन होता था फार्मर्स का, वो यहाँ पे रुक गया। थर्ड, लैंड सीलिंग। अगर तुम्हारे पास एक हद से ज्यादा जमीन है तो सरकार उसको कब्जा कर लेती है, उस चीज को हम लोग बोलते हैं लैंड सीलिंग।
It refers to fixing the limit of land, जमीन की लिमिट लगा दी, दैट एनीवन कैन ओन। अगर अगर आप उस स्पेसिफाइड लिमिट से ज्यादा जमीन ओन करोगे तो स्टेट गवर्नमेंट उसे एक्वायर कर लेगी और किसको दे देगी क्लास, जिसके पास जमीन नहीं है, या कुल मिला के आप कह लो सरकार उससे जब्त कर लेगी। अगला कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग, जमीन तो है तुम्हारे पास लेकिन अलग-अलग जगह पे, स्कैटर्ड प्लेसेस पे, तो आपके अलग-अलग जमीन, अलग-अलग जगह से जमीन लेकर आपको एक जगह जमीन दे देना, इसको बोलते हैं कंसोलिडेशन ऑफ होल्डिंग। तो जो होल्डिंग है उसको क्लास कंसोलिडेट कर दिया, आपके पास दूर-दूर जगह में जमीन है तो लेके आपको एक जगह जमीन दे दिया, consolidation of land holding. Clear है? People have land but in scattered places, so government tried to consolidation of holding and provide them land at one place. तो जमीन जो है वो एक ही जगह पे उनको देना है, अलग-अलग जगह से लेकर। कोऑपरेटिव फार्मिंग, लास्ट है कोऑपरेटिव फार्मिंग। लोगों से बोला कि आप मिलजुल कर खेती-बाड़ी करो। प्लस कोऑपरेटिव फार्मिंग का मतलब है लोगों से बोला कि भैया अलग-अलग जगह खेती-बाड़ी करने से अच्छा है आप मिलजुल कर खेती-बाड़ी करो। समझ रहे बात हो क्लास? कोऑपरेटिव फार्मिंग ऐसा है, मान लो किसी के पास कोई, मान लो, अ, चार पांच लोग मिलके खेती-बाड़ी करें तो उससे फायदा ज्यादा होगा। किसी के पास कोई रिसोर्स है, किसी के पास कोई रिसोर्स है, तो सब लोग जब मिलके खेती-बाड़ी करेंगे ना तो उससे ज्यादा फायदा होगा एज कंपेयर टू इंडिविजुअल लोग खेती-बाड़ी करें तो। इसको बोलते हैं consolidation, sorry cooperative farming. Land reforms were successful in Kerala and West Bengal because government of these states were committed to policy of land reform. ये सरकार ने पॉलिसी बना दी, लेकिन सिर्फ केरला और वेस्ट बंगाल ने इसे अच्छे से लागू किया, बाकी जो कंट्री है क्लास उन्होंने कोई खास इंटरेस्ट इस पे दिखाया नहीं। क्लियर? तो ये है लैंड रिफॉर्म्स। क्या क्या प्रॉब्लम थी क्लास? जो ब्रोकर थे उनको हटा दिया, रेंट वन थर्ड रेगुलेट कर दिया, लैंड सीलिंग, लैंड जब्त हो गई एक लिमिट से ज़्यादा है तो, कंसोलिडेशन ऑफ लैंड होल्डिंग, जगह जगह जमीन लेके आपको एक ही जगह अच्छी जमीन दी, कोऑपरेट, को, कोऑपरेटिव फार्मिंग मतलब सब लोग मिलके जो है वो फार्मिंग करने लगे, कि अकेले मत करो, दो तीन लोग मिलके, गांव के लोग जो है मिलके आप फार्मिंग करो। सेकंड है टेक्निकल रिफॉर्म्स, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति। प्लस हरित क्रांति, ग्रीन रेवोल्यूशन। जसविन, लैंड सीलिंग का मतलब क्या है कि आपके पास एक लिमिट लगा दी कि भैया आपके पास हजार स्क्वायर फीट जमीन होनी चाहिए, तो अगर आपके पास उससे ज्यादा जमीन है ना तो सरकार आपकी जमीन को जब्त कर लेगी। एक लिमिट लगा दी, लिमिट के बाद अगर जमीन आपके पास रहती है तो सरकार क्या करेगी, उसको जब्त कर लेगी। क्लियर है क्लास यहाँ तक? Land ceiling.
अब टेक्निकल रिफॉर्म कब आया क्लास? 1960 में। ध्यान रखना, टेक्निकल रिफॉर्म 1960 में, इसको बोलते हैं हरित क्रांति, ग्रीन रेवोल्यूशन। क्वेश्चन बहुत ज्यादा चांस है ग्रीन रेवोल्यूशन से पूछे जाने का। तो जो ग्रीन रेवोल्यूशन सरकार के पास, सरकार ने ग्रीन रेवोल्यूशन लागू किया तो सरकार ने स्टेप कौन-कौन से लिए, ध्यान से समझना सरकार ने कौन-कौन स्टेप लिए। सबसे पहला स्टेप जो सरकार ने लिया है वो है use of H Y V seeds, use of high yielding variety seeds, यानी क्लास जो एच why we seeds है उसको इंट्रोड्यूस किया गया। किसानों से कहा गया कि आप नॉर्मल बीज जो उगाते हो उससे आपका आउटपुट अच्छा नहीं आएगा, ये class high yielding variety seeds है, इसमें आपको ज़्यादा फायदा होगा। तो बेसिकली लोग जो है पुरानी सीड्स को यूज़ करते थे उसे ख़त्म करके H Y V seeds use करने लगे फॉर वीट, बाजरा, राइस, जवार, मेज, कॉटन, ठीक है। तो इन सब के लिए सरकार ने क्या किया, बोला कि आप H Y V seeds use करो। किसानों ने इन चीज़ों, इन बीजों का यूज़ किया और जिससे जो फ़ायदा मिला वो बहुत फ़ायदा ज़्यादा मिला किसानों को, अनाज जो है वो ज़्यादा उगा। और इस सीड के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए सरकार ने एक एजेंसी वाले, इसका नाम है class national seed corporation. National seed corporation जो इस सीड्स को क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट कराता है, फाइनल, आ, जो कंज्यूमर्स हैं उनके पास पहुंचाता है। क्लियर है यहाँ तक? देखो लैंड रिफॉर्म्स जो है ना, उसमें बात की गई है कि जमीनी रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम है उसको खत्म करेंगे। और ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर बात की गई है कि जो प्रोडक्शन है वो किस तरीके से बढ़ाया जाए। ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर हम प्रोडक्शन को बढ़ाने की बात करते हैं कि आउटपुट किस तरीके से बढ़ाया जाएगा। तो सबसे पहला है कि आप एच वाई बी सीड्स का यूज़ करो, आप केमिकल फर्टिलाइजर का यूज़ करो। केमिकल फर्टिलाइजर समझते हो ना, जो खाद है वो केमिकली फर्टिलाइज हो, यानी कि जो फर्टिलाइजर है वो केमिकल होना चाहिए उसके अंदर। To increase the productivity of government promote use of chemical fertiliser. Insecticides और पेस्टिसाइड, कीड़े मकोड़े फसल को खा जाते थे, तो इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड्स इनका हम इस्तेमाल करेंगे, इंसेक्टिसाइड्स का, पेस्टिसाइड का, ताकि फसल जो है वो बर्बाद ना हो, कीड़े मकोड़े हमारे फसल को खराब ना कर दें और हमारा आउटपुट डाउन ना हो जाए। तो इसलिए इंसेक्टिसाइड्स और पेस्टिसाइड को क्लास प्रमोट किया गया। साइंटिफिक फार्म मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस को प्रमोट किया गया। बच्चों साइंटिफिक फार्म मैनेजमेंट का मतलब क्या है कि जो आप मतलब ये अनाज वगैरह उगाओगे ना, वो साइंटिफिक तरीके से उगाओगे। साइंटिफिक फार्म मैनेजमेंट में अनाज जो है वो आप साइंटिफिक तरीके से उगाओगे। कहने का मतलब क्या है कि आप साइंस का यूज करोगे, बेसिकली साइंस का यूज करके जो है वो अनाज उगाओगे, that is scientific farm management. More focus on scientific cultivation instead of conventional method of farming. Scientific method का मतलब क्या है कि आपका क्रॉप कौन सा है उसे सिलेक्ट करोगे, बीज की क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, मट्टी कैसे प्रिपेयर करना है, मट्टी के अंदर क्या-क्या खाद डालना है, ड्राई फार्मिंग प्रैक्टिसेस, ये सारी चीजें क्लास आपको फॉलो करनी है, ड्राई फार्मिंग प्रैक्टिसेस।
और लास्ट है class mechanised means of cultivation, यानी क्लास की मशीन का यूज करना। मैकेनाइज मतलब मशीन का यूज करना, like tractor, tubewell. Government help small farmers so that they can buy these machines through commercial bank. तो कमर्शियल बैंक से लोन लेकर वो मशीन वगैरह जो है वो खरीद सकते हैं। तो सरकार ने ग्रीन रेवोल्यूशन, हरित क्रांति के अंदर ये सारी चीजें की। क्लियर है क्लास यहाँ तक? साइंटिफिक फार्म मैनेजमेंट बेसिकली ये है कि मान लो आप घर पे ही या अपने लैब में, लैबोरेटरी में आप जो है बीज को बोते हो, थोड़ा सा बड़ा होता है पौधा, पौधा का चेक होता है वो बीमार तो नहीं है, सब कुछ चेक करने के बाद फिर मट्टी में बोते हो आप उसको। तो इस चीज़ को बोलते हैं क्लास साइंटिफिक फार्म मैनेजमेंट। और ये सारे पॉइंट किसके अंदर है क्लास? ग्रीन रेवोल्यूशन के पांच पॉइंट। बताओ फटाफट रिवीजन कराइए कौन कौन से पॉइंट्स हैं। पहला क्या करेंगे? एच वाई वी सीड्स का यूज करेंगे। दूसरा फर्टिलाइजर यूज करेंगे। तीसरा इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड। चौथा है साइंटिफिक फार्म मैनेजमेंट और पांचवा क्या है? Mechanised means of cultivation. Clear है यहाँ तक? लक्ष्य अगर हम केमिकल का यूज करेंगे तो जाहिर सी बात है सब्जी का टेस्ट खराब हो जाएगा, लेकिन फसल तो बढ़ानी है ना भाई, तो वो कर दें। हर किसी का फायदा और घाटा है, ऐसा नहीं कि फायदा घाटा नहीं है। केमिकल का यूज करने से बहुत नुकसान होता है, कई सारी बीमारियां भी हो जाती हैं, पॉल्यूशन भी होता है। हम पढ़ेंगे आगे जाके, डोंट वरी, syllabus में है, आगे जाके पढ़ेंगे ये सब चीज। लेकिन हाँ, आउटपुट बढ़ता है, ये बात माननी पड़ेगी, आउटपुट जो वो बढ़ता है। नेक्स्ट है important effect of green revolution. अब इस हरित क्रांति का यानी ग्रीन रेवोल्यूशन का इंपैक्ट क्या पड़ा भैया? आपका आउटपुट जो है वो बढ़ने लगा। आपके पास घर के लिए सामान, मतलब आना, घर के लिए अनाज उगाते थे, उसके बाद आप मार्केट में बेचने लगे। सरकार बफर स्टॉक मेंटेन करने लगी। आपको पता है आपका अनाज जो है वो सरकार खरीद लेती है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, और सरकार आपका अनाज खरीदने के बाद उस अनाज को स्टोर रखती है। कल को कोई बाढ़, तूफान, सुनामी कहीं आया तो सरकार इस अनाज से क्या कर करती है क्लास, इस अनाज को मा-, मार्केट में निकालती है। मान लो तूफान आ गया, सुनामी आ गया, कोई सब कुछ नहीं है, तो खाना वाना कैसे मिलेगा लोगों को? तो सरकार क्या करती है, कोल्ड स्टोरेज में स्टोर कर लेती है इसको, यानी कि बफर स्टॉक मेंटेन करती है, इमरजेंसी में काम आएगा। जो गरीब लोग थे उनको ज़्यादा फायदा हुआ। क्यों? प्लस किसानों का आउटपुट अगर बढ़ेगा तो मार्केट में अनाज की सप्लाई बढ़ेगी, और अगर सप्लाई बढ़ेगी तो प्राइस अनाज का क्या होगा, कम होगा। फसल अच्छी हुई तो पैसा कम होगा, प्राइस कम होगा। फसल ही नहीं हुई, मान लो थोड़ी बहुत फसल हुई, जो थोड़ा बहुत है वो महंगा बिकेगा। तो फसल ज़्यादा, सप्लाई ज़्यादा, सप्लाई ज़्यादा तो प्राइस कम, और राइज इन प्रोडक्टिविटी, प्रोडक्शन जो है वो बढ़ गया अनाज का। नई नई टेक्नोलॉजी का यूज़ करने से प्रोडक्शन जो है वो काफ़ी ग्रो हुआ। ये इसके इंपॉर्टेंट इफेक्ट है, आप इसे बेनिफिट कह सकते हो। नेक्स्ट टॉपिक आते हैं क्लास इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट। बात करते हैं इंडस्ट्री की।
इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, अब ये टॉपिक जो है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट, ये लास्ट टॉपिक है, इसको पढ़ लेते हैं, एसएसआई पढ़ लेते हैं, देन ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट कहते किसको हैं? Beside agriculture sector, industrial sector also provide the job opportunity to the people of the country. देखो, सिर्फ एग्रीकल्चर तो जॉब नहीं देता, इंडस्ट्री भी जॉब देता है। So it was necessary to develop the industrial sector. At the time of independence industries were limited. Independence के टाइम पे हमारे पास सिर्फ लिमिटेड इंडस्ट्री थी, कुछ कॉटन टेक्सटाइल, कुछ जूट इंडस्ट्री थी जो इंडिया में थी, और दो well known industry class iron और स्टील का, एक जमशेदपुर में और एक कोलकाता में। बस यही कुछ इंडस्ट्री थी, बहुत कुछ इंडस्ट्री था नहीं उस टाइम पे। तो अब पब्लिक सेक्टर का रोल क्या हुआ इंडस्ट्रीज को डेवलप करने में? मेरी बात ध्यान सुनना, 1950 से लेकर 1990 तक सरकार करती क्या थी? सरकार सारी चीजें अपने अंडर रखती थी, हर चीज हम करेंगे। 1991 में सरकार लेके आई इकोनॉमिक रिफॉर्म, लेकिन 1990 तक सरकार सारी चीजें अपने अंडर रखती थी कि हम करेंगे सब कुछ, सारी चीजें क्लास जो है वो हम करेंगे। तो वो क्यों, ऐसा क्यों सरकार कर रही थी? तो पहला जो रोल, पहला क्लास रीजन क्या था कि प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा ही नहीं था, सरकार की मजबूरी थी सारी चीज अपने हाथ में रखने की। क्यों? प्राइवेट सेक्टर के पास पैसा नहीं था। टाटा बिरला दो बड़ी-बड़ी कंपनियों को छोड़कर बाकी किसी के पास पैसा था ही नहीं। दूसरी बात, सरकार एम्प्लॉयमेंट दे रही थी। कैसे? सरकार अपनी गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, डिफेंस में और अदर सर्विसेज में, या फिर जो पब्लिक कंपनी है, सरकार की जो कंपनी है ना, सेल, गेल, इंडियन रेलवे, इनमें काम करके, या फिर जो क्लास डिफेंस है, गवर्नमेंट एडमिनिस्ट्रेशन, आईएएस, आईपीएस, ये सब आईआरएस, इन सब में तो सरकार दो तरीके से रोजगार दे रही थी। पहला, प्राइवेट के पास पैसा नहीं था। दूसरा, सरकार रोजगार दे रही थी। तीसरा, सरकार का इंफ्रास्ट्रक्चर जो था वो स्ट्रांग था, यानी कि सरकार के पास पैसा था, power, transportation, communication, basic heavy industries, irrigation, education, training, technical training etcetera, ये सारी चीजें क्लास सरकार का इंफ्रास्ट्रक्चर है। तो सरकार का इंफ्रास्ट्रक्चर स्ट्रांग था, प्राइवेट के पास इतना पैसा नहीं था, जिसकी वजह से क्लास सरकार सारी कंपनीज को खुद ही ओन कर रही थी, सारा काम खुद ही कर रही थी।
चौथा जनरेशन ऑफ इनकम। सरकार अपनी इस एक्टिविटी से इनकम जनरेट करती थी। Public sector in India has been playing a definite positive role in generating income the economy. First जो पब्लिक सेक्टर लोग उसमें काम करते हैं उन लोगों को इनकम मिलती है। और जो सरकार का सबसे बड़ा मोटो था कि कम 1950 से लेकर 1990 तक सारी चीज़ें अपने हाथ में रखना, ये सरकार का जो मेन मोटो था वो था सोशल वेलफेयर। अगर सरकार इन कंपनीज को प्राइवेट कंपनी के हवाले कर देती तो एक तो आज़ादी मिली गुलाम बनने के बाद, फिर तुरंत ही जो है ये सारी company private company profit motive के लिए काम करती, जिससे क्लास बहुत ज़्यादा नुकसान होता किसको, आम जनता को, गरीब जनता को। और सरकार का जो मेन मोटिव वो क्या है क्लास, सोशल वेलफेयर करना। The objective of equity and social welfare the government could be achieve only through direct participation of the state in the process of industrialization. तो इंडस्ट्रियलाइजेशन में सरकार आई, आपको पता है कि ब्रिटेन में तो पहले से इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा था, अब इंडिया में बना तो सरकार ने सारा डिसीजन खुद लिया, सरकारी कंपनीज का रोल को बढ़ाया ताकि प्राइवेट कंपनी प्रॉफिट के लिए काम ना कर सके। नेक्स्ट है इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन 1956। बच्चों इसको अच्छे से याद करना, आईपीआर 1956 है। कौन सा 1956? इंडस्ट्रियल पॉलिसी रेजोल्यूशन के अंदर सरकार ने किया क्या बेसिकली सुन लो, इंडस्ट्रीज को तीन कैटेगरी में बांट दिया, schedule A, schedule B, schedule C. Schedule A के अंदर इन्होंने कहा 17 ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जो सिर्फ और सिर्फ exclusively own by the state. बच्चों स्टेट का मतलब है गवर्नमेंट। सरकार ने कहा कि 17 ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जिन्हें प्राइवेट सेक्टर नहीं खोल सकते, जिन्हें सिर्फ हम खोल सकते हैं, ऐसा स्केड्यूल ए में लिखा था। Schedule B of industrial policy resolution 1956, उसके अकॉर्डिंग 12 ऐसी इंडस्ट्रीज हैं जो एक्सक्लूसिवली स्टेट ओन है, यानी कि स्टेट गवर्नमेंट ही इस काम को, मतलब कि सरकार इस काम को करेगी 12। लेकिन, लेकिन क्लास प्राइवेट एंटरप्राइज क्या कर सकते हैं क्लास, उसमें सप्लीमेंट कर सकते हैं, उसमें हेल्प कर सकते हैं, यानी कि प्राइवेट के साथ मिलकर इन 12 इंडस्ट्रीज को चलाया जाएगा स्केड्यूल बी में। और स्केड्यूल सी जो है वो कहता है कि जो स्केड्यूल ए में कंपनी रह गई, बी में रह गई, वो सारा का सारा स्केड्यूल सी है। And this schedule the remaining industries are developed by the private sector but they have to take licence from the government in order to open a new industry. तो अगर, अ, स्केड्यूल ए और बी में जो कंपनी नहीं आई, स्केड्यूल सी में आप अपनी कंप-, मतलब कुल मिला के प्राइवेट वाले जो हैं वो सिर्फ स्केड्यूल सी वाली कंपनीज को खोल सकते हैं, उनके लिए उसको लाइसेंस की जरूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा लाइसेंस नहीं, बेसिक लाइसेंस चाहिए होता है। और जो स्केड्यूल ए और बी है, ए और बी में तो आप काम ही नहीं कर सकते, ए में तो बिल्कुल नहीं काम कर सकते, 17 इंडस्ट्रीज है उसमें, बी में 12 है, आप उसमें हेल्प कर सकते हो, रॉ मटेरियल वगैरह सप्लाई कर सकते हो, उनकी मदद कर सकते हो। और जो सी है, सी स्केड्यूल है, उसमें आप, आप जो है काम कर सकते हो, आप लाइसेंस छोटा मोटा लेके सरकार से काम कर सकते हो। क्लियर है यहाँ तक? तो ये तीन स्केड्यूल है, स्केड्यूल ए बी सी।
नेक्स्ट टॉपिक है एसएसआई। बच्चों सुनो, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, लघु उद्योग, छोटी छोटी इंडस्ट्रीज। बच्चों छोटी छोटी इंडस्ट्रीज बहुत ज्यादा फायदा पहुंचाती है इकोनॉमी को जब इकोनॉमी बड़ी होती है। एक जगह एक बड़ी कंपनी से बेहतर है कि अलग अलग जगह छोटी छोटी कंपनीज हों। These are those industry in which manufacturing, providing services, production done small scale. छोटे लेवल पे अगर व्यापार हो रहा है तो क्या बोलते हैं उसको? स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। जैसे क्लास नैपकिन बनाना, टिश्यू पेपर बनाना, चॉकलेट, टूथपिक, वाटर बोतल, छोटे छोटे खिलौने, पेन, पेपर, इन सबको जो कंपनी बनाती है उनको क्या बोलते हैं? स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, छोटे पैमाने पे, जिनका जो बिजनेस है वो एक करोड़ से ज्यादा ना हो। एक करोड़ का बिजनेस है अगर, तो क्लास उसको बोलते हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। अब छोटी छोटी इंडस्ट्रीज से फायदा क्या होता है? सबसे पहला फायदा, छोटी छोटी इंडस्ट्री जो है ना बच्चों, वो एम्प्लॉयमेंट जनरेट करती है। यानी कि छोटी छोटी इंडस्ट्री जो है ना वो रोजगार देती है। अगर मान लो गांव मोहल्ले में छोटी छोटी नौ छोटी छोटी क्लास कंपनीज हों तो नौकरी जो है वो लोगों को मिलेगी, और अगर नौकरी लोगों को मिलती है तो कहीं ना कहीं लोग खर्च करेंगे और वो उनका खर्चा किसी दूसरे की डिमांड बनेगी। तो एम्प्लॉयमेंट जो है वो जनरेट होता है कहाँ पे क्लास? छोटी छोटी कंपनीज में। नेक्स्ट है क्लास कंट्रीब्यूशन टू एक्सपोर्ट। छोटी छोटी कंपनीज जो हैं स्मॉल स्केल इंडस्ट्री, इनका जो माल है, सामान है, वो अलग अलग देशों में एक्सपोर्ट किया जाता है। लगभग 45 टू 55 यानी हाफ परसेंट ऑफ गुड जो है वो एक्सपोर्ट किया जाता है इंडिया से, are produced by the small enterprise. So India export industry majority rely on small scale industry. यानी कि इंडिया जो एक्सपोर्ट करता है ना वो किस पे डिपेंड है? स्मॉल स्केल इंडस्ट्री। तो इतना ज़्यादा सरकार ने स्मॉल स्केल इंडस्ट्री को प्रमोट किया कि स्मॉल स्केल इंडस्ट्री जो है वो फायदे में जाती है और हमारे देश के एक्सपोर्ट को भी बढ़ाती है। तो पहली बात तो रोजगार देती हैं, दूसरा एक्सपोर्ट में कंट्रीब्यूशन करती हैं, तीसरा लोगों का वेलफेयर होता है। क्यों? छोटी छोटी कंपनी क्लास आपके गांव मोहल्ले के गली मोहल्ले के आसपास होगा, जहाँ पे जाके आप काम कर सकते हो, आपको रोजगार मिलेगा। तो वो कहीं ना कहीं क्लास सबके लिए फायदेमंद है। एक बड़ी कंपनी इतना फायदा नहीं पहुंचाएगी जितने क्लास छोटी छोटी कई सारी कंपनी पहुंचाएगी फायदा। ये चीज़ है। अगर गांव में ही लोगों को नौकरी मिलने लगे, कंपनीज गांव में खुलने खुलने लगे, तो लोग माइग्रेट ना करें, अपना गांव अपना घर छोड़े कहीं और जाने की जरूरत ना पड़े लोगों को। लेकिन समस्या यहाँ है, चेक करो क्या लिखा है, रीड करो फटाफट, चेक करो क्या लिखा है। स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज को हम सबको प्रोटेक्ट करना है। क्यों? क्योंकि जो बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज है ना, उनके पास टेक्नोलॉजी इतनी ज़्यादा हाई होती है, वो उनके पास कॉस्ट रिडक्शन टेक्नोलॉजी होती है, वो कॉस्ट कम करके बेच देते हैं, तो बेचारे छोटी छोटी कंपनी चल ही नहीं पाती हैं। सो गवर्नमेंट ने क्या किया, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए टैक्स कंसेशन दिया, एक तो टैक्स में छूट दिया छोटी छोटी कंपनीज को, रिजर्व कर दिया उनके प्रोडक्ट को only to small scale industry, यानी कि ये जो प्रोडक्ट है वो सिर्फ स्मॉल स्केल इंडस्ट्री ही बनाकर बेच सकता है और कोई इसको बनाकर नहीं बेच पाएगा। सिर्फ छोटी-छोटी कंपनीज ही इनको बनाकर बेच सकती हैं। कुछ प्रोडक्ट को, अ, रिजर्व कर दिया कि भाई ये वाला सामान जो है ये हर कोई नहीं बनाएगा, छोटी-छोटी कंपनी ही बनाएंगे। क्लियर है? नेक्स्ट है फॉरेन ट्रेड, व्यापार। फॉरेन ट्रेड का मतलब क्लास यहाँ पे जो है वो है एक्सपोर्ट इंपोर्ट से। तो फॉरेन ट्रेड जो है उसके अंदर आता है all import and export to and from India. It is admin class देखो फॉरेन ट्रेड को कौन एडमिनिस्ट्रेट, एडमिनिस्ट्रेट कौन करता है, रेगुलेट कौन करता है, ministry of commerce industry. India का जो टोटल शेयर है, मतलब शेयर था वो 1950 में सिर्फ 1.78%, यानी इंडिया पूरे वर्ल्ड का एक्सपोर्ट इंपोर्ट कितना करती है, 1.7%, जो कि बहुत कम है। नेक्स्ट है ट्रेड पॉलिसी। बच्चों मेरी बात ध्यान से सम-, समझना सब लोग। बाहर के देश के जो लोग हैं वो इंडिया में आके इंडिया के लोगों को टफ कंपटीशन देते थे। लाइक बाहर देश से कंपनी आई और इंडिया के जो कंपनीज है उनको काफ़ी टफ कंपटीशन देती है। अब देख लो ना, सैमसंग का फ़ोन, एप्पल का फ़ोन कितना ज़्यादा बिकता है, रियलमी, रेडमी और पता नहीं वन प्लस, तो ये सब कितने ज़्यादा बिकते हैं फ़ोन, जबकि ये सारे फ़ोन किसके हैं क्लास, बाहर कंट्रीज़ के। अब इंडिया का जो फ़ोन है ये तो नाम ही नहीं पता रहता पहली बात कि इंडिया का ब्रांड का फ़ोन कौन सा है, तो लोग उसको नहीं खरीदते। तो यानी कि बाहर देश की जो मोबाइल कंपनी है वो इंडियन मोबाइल कंपनी को टफ कंपटीशन दे रही है, उनको चलने ही नहीं दे रही। तो इस चीज़ से बचाने के लिए सरकार ने क्लास क्या किया, दो तरीके निकाले। जो पहला है क्लास वो है इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन। बच्चों ध्यान सुनना, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन क्या होता है? हम बाहर से इंपोर्ट ना करके क्यों ना उस सामान को अपने ही देश में बना ले। हम हार्ले डेविडसन की मोटरसाइकिल मंगाते हैं क्लास यूएस से, तो क्लास हम वो ना करके क्यों ना हम अपने देश के अंदर ही इस काम को करें। वो अन-, वो सारी चीज़ें जो हम बाहर से खरीदते हैं क्यों ना हम उसे देश में ही बनाने लगें। तो इस चीज़ को बोलते हैं क्लास इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन। यानी कि it, it, uh, in order to be self reliant, आत्मनिर्भर बनने के लिए India follows the strategy of replacing many import by the domestic production. Import substitution refers to a policy of replacement और substitution of import by domestic production. Example, industries को इनकरेज किया जाता है टू मैन्युफैक्चर व्हीकल, गाड़ियां, व्हीकल और कार मैन्युफैक्चर करो within India itself instead of having them imported from foreign country. बाहर देश से खरीदने से अच्छा है कि आप उसको देश के अंदर ही बनाओ, इसको बोलते हैं इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन। क्लियर है? तो अगर हम अन-, देश के अंदर बनाएंगे, जाहिर सी बात है बाहर देश के लोगों से चीजें नहीं खरीदेंगे। ओके, अब सरकार ने ये पॉइंट ध्यान से पढ़ना, एमसीक्यू में बहुत काम आएगा। Government also protect domestic producer from, uh, imports through tariff और कोटा। बच्चों ध्यान समझना, टैरिफ का मतलब होता है टैक्सेस, जब आप बाहर देश से इंपोर्ट करोगे ना तो सरकार आपसे हेवी टैक्स लेगी। अगर आप बाहर देश से इंपोर्ट करोगे तो सरकार आपसे हेवी टैक्स लेगी, इंपोर्ट ड्यूटी बहुत ज़्यादा होगा। अगर बाहर देश से इंपोर्ट ड्यूटी ज़्यादा होगा तो आपको बाहर देश का सामान महँगा मिलेगा, तो आप बाहर देश से सामान नहीं खरीदोगे, आप देश से ही सामान खरीदोगे। समझ गए बात को? इसको बोलते हैं टैरिफ। आप लोग फॉरेन कंट्री से, बाहर देश से सामान ना खरीदो, इसीलिए सरकार टैक्स रेट को बढ़ा देती है ताकि बाहर से ना खरीद के सामान आप देश के अंदर से ही खरीदो, ताकि आपको महँगा लगे, आप बाहर से ना खरीदो। दूसरा है कोटा। टैरिफ मतलब टैक्स, कोटा। कोटा का मतलब क्या होता है? क्वांटिटेटिव लिमिट। क्वांटिटेटिव लिमिट यानी कि लिमिट लगा दी जाती है कि आप इतनी क्वांटिटी से ज्यादा सामान बाहर से नहीं मंगा सकते। सरकार इंपोर्ट को रोकने के लिए इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन करती है और टैरिफ और कोटा लगाती है ताकि आप एक हद तक ही बाहर से सामान खरीद सको, आप बाहर से सामान और ना खरीदो एक क्वांटिटी में, ताकि ज़्यादा ना खरीदो, सब आप देश के अंदर से ही खरीदो। ये किस लिए करती थी सरकार? सरकार किस लिए करती थी? To protect the domestic firm. कैसे करती थी? टैरिफ और कोटा। टैरिफ क्या है क्लास? टैक्स। और कोटा क्या होता है? Quantitative restriction. Quantitative restriction. Okay, तो फाइनली ये चैप्टर हमारा खत्म हो गया, ये चैप्टर हमारा फिनिश। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जो है वो नया चैप्टर करेंगे, ठीक है। हाँ बिल्कुल, लावा का फ़ोन जो है करेक्ट किया दिव्यांशु, वो इंडिया का है। आप इस चैप्टर के एमसीक्यू में भेज दूँगा आपको, इसे अच्छे से लर्न कर लेना। नेक्स्ट क्लास में जो है हम एक नया चैप्टर जो है वो जो है कंटिन्यू करेंगे। क्लियर है? तो ये जितने भी एमसीक्यूज है ना, ये आप सबको बनाना ही बनाना है। जितने भी एमसीक्यूज है ये आपको बनाना है। क्यों? क्योंकि एमसीक्यूज से सारी चीज़ें रिवीजन अच्छे से हो जाएँगी आपकी। ओके, चलो नेक्स्ट क्लास में जो है हम कंटिन्यू करते हैं।